जिले के सहरिया परिवारों को शासन की योजनाओं का लाभ दिलाया जाएगा। प्रधानमंत्री जनमन योजनाओं एवं मध्य प्रदेश शासन की योजनाओं का लाभ गरीब, सहारिया, आदिवासी, जनजाति परिवारों को कैसे मिले इसकी चिंता दतिया कलेक्टर संदीप माकिन कर रही है। तभी तो कलेक्टर साहब अचानक ग्रामीण क्षेत्रों में बसे सहारिया आदिवासी जनजाति परिवारों के बीच पहुंचकर उनके हालचाल जानते हैं और सहारिया संचालित हितग्राही मूलक योजनाओं का कितना लाभ मिल रहा है, इसकी जानकारी सहारिया जनजाति आदिवासियों के बीच बैठकर जमीनी स्तर पर समीक्षा करते हैं। कलेक्टर संदीप माकिन ने बताया कि दतिया जिले में सहारिया जनजाति आदिवासियों की 10,800 से अधिक जनसंख्या है और संपूर्ण जिले में करीब 2400 परिवार जनजाति सहारिया आदिवासियों का निवास है। प्रधानमंत्री जनमन योजनाओं के तहत जिले के सभी जनजाति सहारिया आदिवासी परिवारों को आयुष्मान कार्ड, आधार कार्ड, उज्ज्वला योजना से गैस सिलेंडर का वितरण किया जाना है। साथ ही समग्र आईडी का केवाईसी किए जाने एवं आदिवासी परिवारों को राशन शासन की योजनाओं का लाभ दिलाने रविवार को अवकाश होने के बावजूद भी जिले के अधिकारियों कर्मचारियों के साथ समीक्षा बैठक की। कलेक्टर ने बताया कि दतिया जिले में बसे सभी सहारिया जनजाति आदिवासी परिवारों को शासन द्वारा संचालित हितग्राही मूलक योजनाओं का लाभ दिलाया जाएगा। इसकी सतत निगरानी की जा रही है। शिवरमन सिंह राठौड़ की रिपोर्ट।
देखिए, हमारे यहाँ ना दस हजार आठ सौ उनहत्तर आदिवासी भाई मतलब व्यक्तियों की संख्या है। परिवार छब्बीस सौ छिहत्तर है, लेकिन टोटल संख्या दस हजार आठ सौ उनहत्तर है। उसमें हम लोग लगे हैं कि सबके आयुष्मान कार्ड भी बन जाए, सबके ही आधार कार्ड भी बन जाए। इस काम को टॉप प्रायोरिटी पे शासन का आदेश है, उसको हम लोग कर रहे हैं। आज इतवार को भी इसीलिए पूरी टीम बैठी है। गांव में आधार की भी टीमें गई हैं, गांव में डॉक्टरों की भी टीमें गई हैं। डॉक्टर्स के टीम को हमने बोल दिया है कि जिनके जिनके समग्र आईडी और आधार हैं और उनमें से जिनके आयुष्मान कार्ड नहीं बने वो लिस्ट भी दे दी है, जिससे कि उनके तत्काल आयुष्मान कार्ड बन जाए। और जिनके आधार कार्ड नहीं है और समग्र हैं अकेले, तो उनके लिए आधार कार्ड की टीम गई है। जब ये भी हो जाएंगे तब जाके उतने लोगों का आयुष्मान कार्ड भविष्य में बन सकेगा। लेकिन पहले सभी का हम इंश्योर कर रहे हैं कि जितनों के आधार और समग्र आईडी दोनों हैं, अर्थात ई केवाईसी हो गया, तो उनके कम से कम आयुष्मान कार्ड पूरे हो जाए।